फर्स्ट वन का अंसर ठीक है, C है, यह आता है, सेकेंड वन का अंसर D है, ओके, थर्ड वाला यार, थर्ड वाला मुझे तो आनी रहा है, थर्ड वाला बात में करता हूँ, ठीक है, फोर्थ वाला कोशन देखता हूँ, फोर्थ वाले का अंसर यह है, फिफ्थ वाले का अंसर D लग रहा है, guys, don't make this mistake, तुम्हें थर्ड वाले का अंसर नहीं आ रहा था, और तुम्हें फोर्थ का अंसर थर्ड में लिख दिया, फिफ्थ का अंसर फोर्थ में लिख दिया, उस्ष्थ का अंसर फिफ्थ में लिख दिया, ये वाली गलती एक्जाम में बिल्कुल भी मत करना MCQ Papers में अगर तुम्हें कुछ छोड़ना है तो बहुत ही appropriately उसको छोड़कर जिस question का answer उसी में तुम्हें mark करना होगा यह वाली गलती बहुत सारे लोग कर देते हैं So MCQ Papers चाहे वो mathematics हो चाहे वो तुम्हारा economics का foundation का paper है या फिर वो mathematics का paper है कोई भी MCQ Papers में जो भी तुम्हें चोड़ना है तो वो clear cut तुम्हें वहाँ पर skip करना होगा Don't rise fourth के answer third में Fifth का answer fourth में Sixth का answer fifth में ऐसा तुम्हारा पूरा series खराब हो जाएगा Please don't do this mistake ठीक है This is Agidez Daga signing off Thank you so much